Hello दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। आपका स्वागत है हमारे YouTube channel dear Shan health care में। तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपने Corona vaccine लगवाया है और आपको बुखार या हरारत जैसे कुछ होता है तो आपको क्या करना है। ठीक, तो दोस्तों ये प्रॉब्लम इंजेक्शन लगवाने के बाद होता है। ठीक, तो ये इंजेक्शन लगवाने के बाद किसी किसी को पाँच घंटे बाद या फिर एक दिन बाद या फिर दो दिन बाद होता है। तो दोस्तों आपको घबराना नहीं है। तो दोस्तों ये इंजेक्शन के साइड इफ़ेक्ट के द्वारा होता है। ठीक, तो दोस्तों इंजेक्शन लगवाने के बाद कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे कि बुखार आ जाता है या फिर हरारत सी महसूस होने लगती है या फिर हाथ पैर सर में दर्द होना शुरू हो जाता है या फिर जी मचलाता है या फिर चक्कर आता है। तो दोस्तों आपको घबराना नहीं है, ये सब होता है इंजेक्शन के साइड इफ़ेक्ट के द्वारा। ठीक, तो इसका मतलब ये होता है कि दवा ने अपना काम करना शुरू कर दिया है, इसलिए हमको ये सब देखने को मिलता है। ठीक, तो दोस्तों अगर आपको बुखार आता है या फिर हरारत सा महसूस होता है तो आपको दो टैबलेट पैरासीटामॉल पाँच सौ एम जी की ले लेनी है और एक एक कर कर आपको खा लेना है, आराम हो जाएगा। ठीक, और जैसे आपको नहीं आराम होता है तो आपको घबराना नहीं है, आपको अपने डॉक्टर को दिखाना चाहिए या फिर आप जहां पर इंजेक्शन लगवाए हैं वहां पर जाकर आप बता सकते हैं। ठीक, तो दोस्तों जिन लोगों ने वैक्सीनेशन करवा लिया है, ठीक है, और जो लोग वैक्सीनेशन नहीं करवाए या फिर जो लोग वैक्सीनेशन करवाने जा रहे हैं तो उनको एक बात अपने ध्यान में ज़रूर रखना चाहिए कि अगर आप जब आपको वैक्सीन लग जाए तो आपको तुरंत ही कहीं पर जाना नहीं है, ना ही अपने घर जाना है। ठीक, आपको वहीं पर दस पंद्रह मिनट या फिर आधे एक घंटे तक वहीं पर रहना है, क्योंकि अगर इस बीच में अगर आपको कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप अपने डॉक्टर से वहाँ पर बता सकते हैं। जैसे ही आपको टीका लग जाता है, इंजेक्शन लग जाता है, आपको तुरंत घर नहीं जाना है। ठीक दोस्तों, अगर आपको पहली डोज के बाद जिस दिन का टाइम दिया गया है दूसरी डोज के लिए, ज़रूर से ज़रूर आपको जाकर उसी दिन आपको दूसरी डोज भी लगवा लेना है। ठीक, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना क्रिएट हो। इसलिए दोस्तों आपको भूलना नहीं है, आपको जिस दिन का टाइम दिया गया है आपको जाकर उसी दिन दूसरी डोज को लगवा लेना है। ठीक, तो दोस्तों जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलेगा, और अगर चैनल पर हमारे नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हम जो नया वीडियो डालें आप तक सबसे पहले पहुंच सके। ठीक।